बरेकी बाद फिर्जे आपको स्वागत एरुक करते हैं खबरों की और देशबर में COVID-19 के JN1 वेरियंट के मामले बढ़ रही है लिहाजा जम्मू कश्मीर के स्वास्थ विभाग ने आपाथ हालत से निपटने के लिए तैयारियों की समिक्षा की है देशबर में COVID-19 के JN1 वेरियंट के मामले बढ़ रही है लिहाजा जम्मू कश्मीर के स्वास्थ विभाग ने आपाथ हालत से निपटने के लिए तैयारियों की समिक्षा की सर्दियों में चाती और वाइरल संक्रमन के मामले बढ़ रही है डॉक्टर अस्पतालों में इन लक्षन वाले रोगियों की जांच के लिए खास उपाय कर रही है हमारे सेकरेटरी साब ने भी एक मेटिंग लिए रिगारिंग कोड कोड के लिए आपने देखा कि पूरे हमारे भारत में हमारे जो ऑनरेबल मंतरी जी है उन्होंने एक मेटिंग लिए स्टेट की यूटीज की और हमारे भी यहां होई उसमें यही देखा गया कि हमारी प्रपरेशन है कहां पर हमारा आपने देखा होगा इसमें ऑक्सीजन का ज्यादा रहता है यहां डिस्पोजबल्स है ड्राग्स है यहां वो किट्स होते हैं टेस्टिंग का तो वो अमने एक कंदर से मौक डल भी किया नया बेरेंट पिछले स्ट्रेइन की तुल्ला में ज्यादा संक्रामक है संक्रामन से बचने के लिए लोगों को भीड़ भाड़ वाली जगाहों से बचने के साथ साथ मास्क और सैनिटाइजर का इस्तमाल करने की सलहा दे गई है मैं मास्क लागानी चाहे क्योंकि हम कोविड से बच सके जो बाहर से अपना रोजबरा का काम या रोजबरा की लाइफ जो है वो हम एफेक्ट नहीं कर सकते हैं केंद्रिस्वास मंत्राले ने बताया कि पूरे देश में सोमवार को कोविड के 605 नए मामले दर्श किये गए इसके साथ ही संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर 4002 हो गई है 7 जनवरी तक 12 राजियों से तयार रिपोर्ट के मुताबिक कोविड 19 के वेरियंट GN1 वेरियंट के मामलों की संख्या 682 हो गई है